दोस्तों, कभी कभी आपने सुना होगा कि कोर्ट किसी किसी को proclaimed offender घोषित कर देती है, अर्थात भगोड़ा घोषित कर देती है। कुछ दिन पहले कोर्ट ने विजय माल्या को भी भगोड़ा या proclaimed offender घोषित किया था। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम यही जानेंगे कि proclaimed offender क्या होता है और एक पर्सन को proclaimed offender कब घोषित किया जाता है कोर्ट के जरिए और इसका क्या प्रोसीजर है। इससे पहले मैं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं और आप सभी से निवेदन करता हूं कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको अभी सब्सक्राइब करें, साथ में दिए हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। सबसे पहले proclaimed offender क्या होता है? तो दोस्तों, proclaimed offender एक ऐसा व्यक्ति होता है जिसको कोर्ट बार बार बुलाती है पर वो फिर भी कोर्ट में नहीं आता, अपने अपीयरेंस नहीं देता। हम सभी को पता है कि कोर्ट में जब भी किसी को बुलाया जाता है तो उसके नाम के सबसे पहले समन इशू होते हैं। अगर समन इशू होने के बाद भी पर्सन नहीं आए तो कोर्ट के पास पावर है कि कोर्ट उसके नाम के वारंट निकाल सकती है। और जब वारंट निकाले जाते हैं तो यह दो तरह के होते हैं, पहले बेलेबल वारंट निकाले जाते हैं और दूसरी बार नॉन बेलेबल वारंट निकाले जाते हैं। जब कोर्ट ये सारा प्रोसीजर करता है उसके बाद भी पर्सन कोर्ट में नहीं आता तो कोर्ट उसको proclaimed offender घोषित कर सकती है। proclaimed offender घोषित होने के बाद अब उस पर्सन को पूरे इंडिया में कोई भी पर्सन कभी भी अरेस्ट कर सकता है और मजिस्ट्रेट के किसी वारंट की आवश्यकता नहीं होती। मैं आपको बता दूं कि हमारे कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर के section 82 और 83 दोनों ही प्रोक्लेमेशन से डील करते हैं, proclaimed offender से डील करते हैं। Section 82 of code of criminal procedure deals with proclamation for person absconding. Section 82 के अनुसार जब कभी कोर्ट को लगता है कि कोई पर्सन है जो कि अपने आप को कंसील कर रहा है, अपने आप को छुपा रहा है ताकि जो वारंट उसके अगेंस्ट इशू हुआ है वह वारंट एग्जीक्यूट ही ना हो पाए, या फिर वो पर्सन भाग गया है, कोर्ट को यह खुद लगता है या कुछ एविडेंस कोर्ट के सामने पेश किए जाते हैं उसके बाद लगता है, यह मैटर नहीं करता। लेकिन कोर्ट को बस यह लग जाता है कि जिसके पर्सन के अगेंस्ट हमने यह वारंट इशू किया है वह वारंट एग्जीक्यूट नहीं हो पा रहा क्योंकि पर्सन जो है वो अपने आप को कंसील कर रहा है, अपने आप को हाइड कर रहा है, तो या फिर वो पर्सन भाग गया है, तो कोर्ट जो है वो एक प्रोक्लेमेशन इशू कर देती है और उस प्रोक्लेमेशन में साफ साफ लिखा जाता है कि वो पर्सन कोर्ट के सामने 30 दिन के अंदर अंदर पेश हो, कोर्ट के सामने 30 दिन के अंदर अपनी अपीयरेंस दे। ऐसी प्रोक्लेमेशन को सबसे पहले जहां पर वो पर्सन रहता है जिसके अगेंस्ट प्रोक्लेमेशन इशू हुई है कि 30 दिन के अंदर कोर्ट के सामने पेश हो जाओ, उस पर्सन के एरिया में जहाँ पे वो रहता है वहाँ पे पढ़कर सुनाई जाती है। दूसरा, उसके घर के बाहर जहाँ पे सबको दिख सके वहाँ पे वो प्रोक्लेमेशन चिपकाई जाती है, उसको पेस्ट किया जाता है। उसके अलावा जो विलेज जहाँ पे वो रहता है, जो विलेज है जहाँ पे जो पब्लिक प्लेस है, आते जाते सभी को दिखता है कोई प्लेस, वहाँ पे उसको पेस्ट किया जाता है, वहाँ पे उसको चिपकाया जाता है और उस प्रोक्लेमेशन को कोर्ट के बाहर भी चिपकाया जाता है, पेस्ट किया जाता है, ताकि सभी के सामने यह प्रोक्लेमेशन पब्लिश हो जाए, सभी को लग जाए पता कि इस पर्सन को भगोड़ा घोषित कर दिया है और किसी को भी दिखे तो कोर्ट के सामने उसको पेश किया जाए और कोर्ट की हेल्प की जाए। और कोर्ट के पास यह भी पावर है कि कोर्ट न्यूज़पेपर में पब्लिश करने के लिए भी उसको बोल सकती है। मैं आपको बता दूं कि section 82 सब सेक्शन 4 के अनुसार जब भी प्रोक्लेमेशन एक ऐसे व्यक्ति के अगेंस्ट इशू करी जाती है जो कि मर्डर, कल्पेबल होमिसाइड या aggravated form of kidnapping, robbery, dacoity इत्यादि ऑफेंसेस का ऑफेंडर हो, तो कोर्ट के पास पावर है कि कोर्ट एक छोटी सी इंक्वायरी करने के बाद ऐसे पर्सन को proclaimed offender भी घोषित कर सकती है। इसी के साथ ही मैं आपको यह भी बता देता हूं कि कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर का section 83 जो है वह attachment of property of person absconding से डील करता है, अर्थात जिसको proclaimed offender घोषित किया गया है उसकी प्रॉपर्टी कोर्ट के जरिए कैसे अटैच होगी, इससे यह सेक्शन डील करता है। इसी के साथ ही मेरी वीडियो का अंत होता है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, कुछ भी पूछना हो तो कमेंट करें और दोस्तों अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।